राम छह MadanMoहन तरुण द्वारा रचित एवं उन्हीं के द्वारा पठित। जब राम क्रुद्ध होते हैं, परशुराम के प्रति क्रुद्ध राम ने कहा, मैंने धनुष की प्रत्यंचा पर अपना बाण प्रतिष्ठित कर दिया है। मेरा बाण निरर्थक नहीं होता। मैं आपको मारना नहीं चाहता। बोलिए क्या करूँ? तब निस्तेज हुए परशुराम जी ने कहा, आप मेरे पुण्य लोकों को ध्वस्त कर दें। श्री राम ने ऐसा ही किया। सीता की खोज के प्रति सुग्रीव को शिथिल जानकर राम ने लक्ष्मण द्वारा उनके पास यह संदेश भेजा, जिस मार्ग से बाली गया है वह मार्ग अभी संकीर्ण नहीं हुआ। कहीं ऐसा न हो कि मेरे बाणों के प्रभाव से प्रेत बनकर तुम नरक लोक में अपने भाई बाली से मिलने चले जाओ। तीन दिनों तक राम महासागर की पूजा अर्चना द्वारा उनसे मार्ग देने की प्रार्थना करते रहे, किंतु सागर अपने ज्वारों में अट्टहास करता हुआ उनकी अवहेलना करता रहा। तब विक्षुब्ध राम ने अपना धनुष तानते हुए कहा, मैं इस महासागर को जलविहीन कर सुखा दूँगा।
यह सुनते ही सागर विचलित हो उठा और सशरीर प्रकट होकर राम के सामने करबद्ध खड़ा हो गया और उसने विनम्रता पूर्वक अपने ऊपर सेतु बनाने का उपाय बतलाया। आकाश से राम रावण का रोमांचक युद्ध देखते हुए गंधर्वों और अप्सराओं ने कहा, आकाश आकाश के समान है, समुद्र समुद्र के ही समान है। वैसे ही राम रावण का युद्ध राम रावण के युद्ध के ही समान है। अपनी सेना को उत्साहित करते हुए रथासीन रावण ने कहा, आज राम रूपी वृक्ष को सदा के लिए धराशायी कर दूँगा। तब राम ने अपने विशाल धनुष से आकाश पर रेखा सी खींचते हुए कहा, असहाय अबलाओं पर वीरता दिखलाने वाले निशाचर, आज मैं अभी अपने बाणों से तुम्हें यमलोक पहुंचाता हूँ। यह कहकर राम ने दिव्यास्त्रों की वर्षा आरंभ की, जिससे रावण बेहोश होकर रथ पर गिर पड़ा और उसका सारथी रथ लेकर रणभूमि से बाहर चला गया। रावण ने सारथी को डांटा, तब सारथी ने कहा, जैसे चंद्रोदय के कारण बढ़ा हुआ जल नदी के वेग को पीछे लौटा देता है, उसी प्रकार मैं रथ को पीछे ले आया। अब मैं आपको पुनः रणभूमि में ले चलता हूँ। राम के बाणों से रावण का जो सिर कटता, उसकी जगह नया सिर उगाता। राम परेशान हो गए। तब उनके सारथी मातली ने उन्हें याद दिलाया, आप ब्रह्मा जी के द्वारा प्रदत्त धनुष का प्रयोग करें। इन शब्दों के साथ राम का स्मृतिलोक आलोकित हो उठा और उन्होंने भगवान अगस्त्य ऋषि द्वारा प्रदत्त दिव्य बाण का संचालन किया। इसके लगते ही रावण की वज्र सी छाती विदीर्ण हो गई।
और बाण धरती को चीरता हुआ पाताल लोक चला गया। इसके साथ ही रावण का निष्प्राण शरीर रथ से नीचे गिर गया। MadanMohan Tarun.